शुक्रिया। नमस्ते। मैं Imtiaz Qureshi हूँ और एक छोटी सी बातें आप लोगों को बताना चाहता हूँ। और बाकी तो बहुत कुछ आपने पढ़ा होगा हमारे बारे में। बाकी छोटा से किस्सा है। मेरे फादर जो थे वो बूचड़ का काम करते थे और माँ हमारी जो थी राजा साहब जहांगीराबाद की रहने वाली थी और उनके फादर शेफ़ थे। उस वक्त गरीबी हालत बहुत ज़्यादा थी और हम लोग शहर में आ चुके थे Lucknow में। वहाँ हमको सप्लाई हमारे फादर की ब्रिटिश गवर्नमेंट के टाइम पे थी, तो मिलिट्री में सप्लाई देने जाते थे, हम भी उनके साथ जाते थे। तो हमको खाने का शौक़ था थोड़ा, तो वहाँ जो किचन में शेफ़ लोग थे वो हमें कुछ दे दिया करते थे, पुडीन है या कुछ भी है। तो एक शौक़ की वजह से साथ में चले आते थे। वो शौक़ पड़ गया खाने का। फिर जो हमारे बहनोई थे वो बहुत अच्छे शेफ़ थे। वो Lucknow में एक कैटरर हैसियत से कहलाते थे, तो हम उनके पास चले गए। वहाँ हमने इस काम को करना शुरू किया और उनके साथ करीब करीब आठ नौ दस साल हमने बहुत मेहनत की। फ्री में एक एक दिन में दस दस मन पंद्रह पंद्रह मन आटा गूंदना और तंदूर को खोदना गाड़ना, और कहीं भी अगर बिरयानी कहीं है किसी पारसी के यहाँ, तो खाली बिरयानी उन लोग पुलाव कहते थे। तो हम छोटे से थे, हम चले जाते थे, तो वहाँ पहुँच जाते थे। तो पारसी क्लब में एक मौका मिल गया, वहाँ शेफ़ लोग कोई गए नहीं, हम थे। तो दादा भाई नौरोजी थे, उन्होंने खाया और खा के ये कहा कि वाह भाई, आज तो बड़ा मियाँ का क्या बिरयानी खाया है, बड़ा मियाँ का बिरयानी तो बड़ा ही मियाँ की बिरयानी। वो हमको उस ज़माने में, हमारी उम्र होगी तेरह साल की, बारह साल की, बड़े मियाँ का खिताब उन्होंने दे दिया। बस फिर हमको शौक़ होता चला गया। तो ये कृष्णा जो होटल वाले थे ये हम पर बहुत निगाह रखे हुए थे। और उसके बाद फिर हमने भी अपनी कैटरिंग शुरू कर दी। जब हमने अपनी कैटरिंग शुरू कर दी तो उस्ताद के काम में हमारे फ़र्क पड़ गया।
तो हमारी माँ ने कहा कि ये काम मत करो, उस्ताद को तकलीफ़ मत दो और आप कोई दूसरा कर लो। तो मजबूरन इसी कृष्णा वाले के यहाँ नौकरी कर ली। वहाँ से नौकरी करके हमने ये जितनी भी इज़्ज़त हासिल की, सी बी गुप्ता का ज़माना था Lucknow में, और वो सी बी गुप्ता के ज़माने में जवाहरलाल साहब आते रहे यूपी में, जहाँ भी आगरा में, आपके जितने भी यूपी इलाका कहीं भी हो, कानपुर है, आगरा है, कहीं भी, वो हम जाते थे और ये सी बी गुप्ता की वजह से जाते थे। लिहाजा ये हुआ कि चलते रहे इन्हीं के साथ में। तो सी बी गुप्ता हम पर बहुत भरोसा करते थे। तो ये एनसीसी कैंप भी हम ही ने कायम किया, जिसमें पहले भी हमने बताया होगा शायद कि दस दस हज़ार बच्चों के लड़कों का खाना धूप में, मैदान में बनाते थे और सब कुछ करते थे। लिहाजा ये हुआ कि अपना जब काम शुरू किया तो उस्ताद को तकलीफ़ हुई, तो वो काम छोड़ के फिर हमने नौकरी कर ली। फिर हमको यहाँ से इज़्ज़त मिलने लगी काफ़ी, और हमको एक मौका मिला, चाइना का झगड़ा पड़ गया और जवाहरलाल शास्त्री जी, इंदिरा जी और जाकिर हुसैन और लाल बहादुर साहब वो गुप्ता जी, इन सब की दावत हुई। तो हमने कहा भाई हम तो वेजिटेरियन खाना आता नहीं है हमें, तो उनका बनाना आप ही को है। खैर फिर हमने वो वेजिटेरियन खाना उनके लिए बनाया, और बनाने के बाद में एक हफ़्ता तो सोचते रहे उसमें हम, और सोच के इस तरीके से कि जैसे कि स्टार्टर होता है तो मुगलई पराठा और शामी कबाब, भे के शामी कबाब और मुगलई पराठा, और शामी कबाब के अंदर जो स्टाफिंग थी वो मिर्च, प्याज, हरी धनिया, नींबू और संतरा, ये स्टाफिंग उसके अंदर भरी हुई थी। तो उसका वो स्टार्टर था। और कटहल का मुर्ग मुसल्लम बनाया था और उसके बैंगन की आपके टांगे बनाई थी, जो काले बैंगन नहीं होते हैं, लब्बे, और उसके बाद में पनीर के पसंदे, शामी कबाब बता दिया, पनीर के पसंदे, और कटहल की मुर्ग मुसल्लम, ये सब बना के और सारा उनको हमने पेश किया। और पेश करने के बाद में वो लोग ने खूब खाया और बहुत खुश हुए। तो उसमें लिखा भी उसी तरीके से था कि है वेजिटेरियन, बाकी ये इसको मुर्ग मुसल्लम कहते हैं, इसको फ़िश मुसल्लम कहते हैं। वो लौकी को भूल गया था मैं, लौकी को फ़िश मुसल्लम। अब उन लोगों ने सारी चीज़ें बनाई, खाई, खुश हुए। आखिर में ये कहा कि अरे भाई चंद्रभान, आपके यहाँ तो बहुत ही बेहतरीन महफिल है, फ़िश मुसल्लम भी है और मुर्ग मुसल्लम भी है। चंद्रभान घबरा के उठ गए और कहने लगे कि Imtiaz ये क्या है? मैंने कहा हुजूर कुछ नहीं है, ये तो एक सोबदेबंदी थी कि लोगों को दिल खुश करने के लिए कि वेजिटेरियन खाना है ये, बाकी देखने में नॉन वेज लगे। तो वो बहुत खुश हो गए और तालियां बजाने लगे, हंसने लगे और बहुत हंस हंसे उसे। तो कहने का मकसद ये है कि कम से कम पचपन साल हो गए होंगे और वेजिटेरियन खाना हमको इतना नहीं था मालूम था। बाकी हमने एक आठ दिन के अंदर इतनी मेहनत की है और उस मेहनत का जो सिला है वो हमारी माँ ने रोज़े रख के, कुरान पढ़ के, दुआ करके हमारे लिए की थी। जो पहली मंजिल हमारी थी वो हमको वहाँ से इज़्ज़त मिली। वहाँ से इज़्ज़त जो मिली है तो वो चारों तरफ से ताज वाले, उबराए वाले, हर होटल वाला हमको पूछने लगा और उसने कोशिश की हमें लेने की। बाकी ITC के दिमाग में था, आ गए, उसमें चले गए। उनके यहाँ भी जो जो भी हमने कारनामे किए हैं, चाहे वो पाटा कॉन्फ्रेंस हो या कुछ भी हो, खूब की। तो कहने का मकसद ये है कि ये कोई भी काम है मेहनत का है और नेक नियत होनी चाहिए, ईमानदारी होनी चाहिए और अच्छी नीयत से काम करेगा और मेहनत से करेगा वो कामयाब ज़रूर होगा। क्योंकि ये कोई भी काम दुनिया में ऐसा नहीं है कि आदमी नहीं कर सकता, सब कर सकता। बाकी हमने एक चीज़ और भी सब आपको मालूम होगा या या पता होगा सारे फाइव स्टार होटल वालों को मालूम है कि हमने रोटी से लेके, बुचड़ी से लेके, बिरयानी चावल से लेके, करी से लेके, कोरमे से लेके, नारी से लेके, बकरा मुसल्लम से लेके, फ़िश मुसल्लम से लेके, हर चीज़, नायाब चीज़ जो पुरानी मुग़लों के ज़माने की थी, वो सब बना के और फाइव स्टार होटल में शो किया है। और एक नहीं, हज़ारों लाखों फंक्शन बिन कैंटन के जितने भी बाहर के मुल्क लोग आए हैं और बाहर मुल्क में भी फेस्टिवल किए हैं, सब करते रहे। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों के सामने हैं और मैं क्या बताऊं आपको, बाकी हम तो इतना ही कहेंगे कि स्वीट में भी चाहे शाही टुकड़ा हो, फिरनी हो, गुलाब जामुन हो, जो मुतंजन हो, मुज़ाफ़र हो, ज़रदा हो, जो पुरानी चीज़ें थी वो भी हमने उनको कायम रखा। बाकी तो नई चीज़ें हैं ही हैं जो भी हैं, पुटीन की शक्ल में सैकड़ों आती हैं, वो हम नहीं आपको गिरा रहे हैं। बाकी जो ओरिजिनल पुराने जो वक्त की चीज़ें थीं, जैसे गोश्त की गुलाब जामुन है, चिकन की है, कुछ भी हो, नॉन वेज में, वेज में, सब बनाए। मैं समझता हूँ कि आने वाला वक्त अगर इस बात को कुरेदेगा या याद करेगा तो बहुत कुछ उसको मिलेगा और मिलता रहेगा। और इस तरीके के बहुत चीज़ें हैं, बहुत से किस्से हैं, बहुत सी कहानी है। बाकी जो असलियत थी वो मैंने आपको बताई है कि आज जितने भी फाइव स्टार होटल के लोग हैं, हम उनके शुक्रगुजार हैं। इसलिए शुक्रगुजार हैं कि जो Padma Shree award हमें मिला है वो हमको फाइव स्टार होटल वालों ही ने दिलवाया है, ना कि लोग तो ये कहते हैं कि भाई कंपनी मेहनत करती, हम मेहनत करते हैं, हम करते ज़रूर हैं, बाकी योगदान जो होता है उन लोगों का, और उन लोगों ने जो जो होटल की इंस्टीट्यूशन होती है, उन लोगों ने जो फैसले किए हैं, क्योंकि उनके पास जो एप्लीकेशनें आती हैं वो पढ़ते वही लोग हैं, उनके अलावा कोई दूसरा नहीं पढ़ता है। उन्होंने किया और हमारा नाम दो साल पहले टाइम्स ऑफ इंडिया में आ गया था कि Padma Shree award इनको मिलना चाहिए। वो पेपर चुरा दिए गए थे और पढ़ा होगा आपको। बाकी क्या कह सकते हैं, बाकी बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों को, थैंक यू.